दोस्तों, आज हम क्लीन करने जा रहे हैं IGNIS का एयर फ़िल्टर जो कि प्लेस्ड होता है कैबिन में, जो कि एसी का एयर फ़िल्टर भी कहा जाता है। उसके लिए हम सबसे पहले एंटर कर गए हैं कैबिन में। हम पहले ओपन करते हैं इसका ग्लोब बॉक्स। पहले सारा सामान हम एक बार साइड में कर देते हैं दोस्तों, और उसके बाद में आप इस तरफ लेफ़्ट साइड पे जो ये आपको दिख रहा है इसका, उसके बैक साइड पे आपको एक हुक प्लेस दिखेगा। इसको आपको थोड़ा सा अपनी तरफ पुश करना है तो ये बाहर को बड़े आराम से निकल जाता है। देखिए जैसे दोस्तों एक तरफ से थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी तो मैं दूसरी तरफ से आपको करके एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये थोड़ा सा मैं लेफ़्ट साइड में इसको पुश कर रहा हूँ तो ये देखिए ये काफ़ी बाहर निकल गया है। अब ये देखिए इसको भी थोड़ा सा राइट साइड पे पुश करके ये देखिए ये आराम से ओपन हो गया है। ये जो नीचे जो आपका बैक साइड पे आपको दिख रहा होगा ये दो हुक्स, ये भी आपको प्लेसिंग करते टाइम पे ध्यान रखना पड़ेगा। अगर ये प्लेसिंग ठीक नहीं होगी तो ग्लोब बॉक्स की अलाइनमेंट ठीक नहीं होगी। चलिए आइए अब इसका जो एसी फ़िल्टर होता है वो जो आपको सामने छोटा सा एक कंपार्टमेंट दिख रहा है दोस्तों, इसी में एसी फ़िल्टर प्लेस्ड होता है। इसको ओपन करते हैं तो ये जो लेफ़्ट साइड पे आपको एक हुक दिख रहा है, ये आपको अपनी तरफ को ये देखिए जिस तरीके से ये इस तरीके से आपको ओपन कर लेना है और ये आपका एसी फ़िल्टर है। चलिए आइए दोस्तों इसको बाहर निकालते हैं। ये थोड़ा सा ध्यान से निकालना होता है दोस्तों ताकि ये डैमेज नहीं होना चाहिए, क्योंकि आसपास में कोई ऐसी जगह नहीं दे रखी है निकालने के लिए। अब चलते हैं दोस्तों इसकी क्लीनिंग के प्रोसेस के लिए। ये देखिए दोस्तों इसमें अप का निशान दे रखा है, यानी कि इसी तरीके से ये एसी फ़िल्टर प्लेस आपको करना होता है, यानी कि नीचे से ये एयर को सक करता है और आउट अप साइड से ये एयर को जो एसी के वेंट्स में थ्रो करता है, यानी कि जितना भी गंध होगा वो नीचे की तरफ ही होगा। ये देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ इसके जो ब्लॉक्स होते हैं, जो स्पेसिंग होती है बीच में एसी फ़िल्टर्स पे, यहाँ पे सारा जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं और भी बाकी जो डस्ट होता है वो सब यहीं पर ही इकट्ठा हो जाता है। दोस्तों इसको क्लीन करने के लिए आप कोई एक नॉर्मल ब्रश से भी क्लीन कर सकते हैं, मगर मेरे पास में दरअसल वैक्यूम क्लीनर है तो हम वैक्यूम क्लीनर का भी यूज़ करेंगे। और इस तरीके से यहाँ पे आपको सारा क्लीन करके आपको दिखा देंगे। और उसके बाद में इस तरीके से आप अगर इसको फ्लोर पे पुश करेंगे तो भी वो साफ़ अच्छे से हो जाता है।
ये देखिए दोस्तों, काफ़ी गंदा हो जाता है। खैर अभी सर्विस होके भी आई थी कार, तब भी काफ़ी गंदा हो रखा है। ये देखिए दोस्तों, जो मैं वैक्यूम क्लीनर यूज़ करने जा रहा हूँ वो ये यूरेका फोर्ब्स का वैक्यूम क्लीनर यूज़ करने जा रहा हूँ और इस तरीके के अटैचमेंट मैं यूज़ करूँगा ताकि इसमें जो बीच में गैपिंग है, इसी तरीके की अटैचमेंट आप इसमें इस तरीके से आप यूज़ करके आप आराम से इसकी डस्ट पार्टिकल्स को सक कर सकते हैं। अब ये देखिए, मैंने जो आपका वैक्यूम क्लीनर है वो ऑन कर दिया है और मैं इसकी क्लीनिंग का प्रोसीजर स्टार्ट करता हूँ। आपको, आपको हर एक इसके हर एक जो गैपिंग है उसमें से आपको डस्ट पार्टिकल्स को सक करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आपके पास में वैक्यूम क्लीनर नहीं भी होगा तो भी बहुत सिंपल प्रोसीजर होता है इसको क्लीन करने का। इसको क्लीन करने का रेगुलर फ़ायदा ये होता है कि अगर आप अपने कार के AC Filter को क्लीन करते रहेंगे रेगुलरली तो हो सकता है आपकी जो सर्विसिंग में कॉस्टिंग आती है उसमें आपको रेगुलरली ये AC Filter चेंज ना करवाना पड़े, क्योंकि ये AC Filter भी काफ़ी महंगा आता है, तो ये अच्छा टाइम ड्यूरेशन के लिए चल जाता है और आप इसको रेगुलरली क्लीन करके आपके एसी में भी ज़्यादा डस्ट पार्टिकल्स नहीं एंटर करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से आप इसको क्लीन करते चले जाइए। हर एक ब्लॉक में आपको इसको क्लीन करना पड़ेगा। ये देखिए इस तरीके से जैसे मैंने कर रखा है। आपके पास में ये वैक्यूम क्लीनर नहीं भी हो तो भी आप एक नॉर्मल ब्रश से भी आप इसको क्लीन कर सकते हैं। इस वैक्यूम क्लीनर का भी रिव्यू मैं कुछ टाइम में यूट्यूब पे डाल दूंगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने अब इस एयर फ़िल्टर को क्लीन कर दिया है। मैं ये देखिए एक बार मैं इसको ऑपोजिट साइड में करके जहाँ पे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं फ्लो पे भी टैप कर रहा हूँ। इस तरीके से भी आप कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ इसमें कितना क्लीन हो गया। ये देखिए बिल्कुल क्लीन हो चुका है ये एयर फ़िल्टर। ये देखिए आप इस तरीके से हर एक उसके ब्लॉक में जाके आप चेक कर सकते हैं। ये देखिए पूरा क्लीन हो चुका है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ये देखिए, और नीचे भी आप देखेंगे, ये देखिए काफ़ी सारे डस्ट पार्टिकल्स इसमें जमा है। ये तब है जब मैंने इसमें वैक्यूम क्लीनर यूज़ करा था, तब भी मैंने टैपिंग के बाद भी थोड़ा बहुत इसमें से डस्ट ज़रूर बाहर निकला था टैपिंग के बाद। तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपना इंजन का कैबिन का एयर फ़िल्टर इस तरीके से क्लीन करना है। और अब हम इसको जो है एक बार अपने कैबिन में प्लेस करने के लिए वापस लेके जाते हैं दोस्तों। तो चलिए आइए, अब हम आ गए हैं अपने वापस कैबिन में। ये देखिए इसमें, ये देखिए यहाँ पे राइट साइड पे अप का निशान दे रखा है। इसी तरीके से आप इसको ऐसे आपको प्लेस करना है जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ। आपका निशान सामने ही आपको दिखना चाहिए स्ट्रेट। ये देखिए ध्यान से इसको आपने प्लेस करना है ताकि कहीं के भी इसमें जो एयर फ़िल्टर है आपका डैमेज नहीं होना चाहिए। देखिए मैंने प्लेस कर दिया है। इसका जो कैप था वो ज़रा नीचे कार से गिर गया है, तो एक मिनट रुकिए मैं ज़रा उठा भी देता हूँ उसको।
ये मैंने इसकी कैप ले ली है। अब हम इसकी कैप को प्लेस कर देते हैं। कैप में आपको ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है दोस्तों, क्योंकि इसके रिप्लेसमेंट्स के पार्ट भी थोड़े एक्सपेंसिव आपको पड़ जाएंगे, तो इसलिए आपको बड़े स्मूथली इसको अटैच करना है। और ये देखिए इस तरीके से आपको ये लगा देना है, बड़े आराम से ये फिक्स हो जाएगा बिना किसी टेंशन के। और इसमें एज सच कोई ज़्यादा कोई ख़ास लॉकिंग मैकेनिज़्म नहीं दे रखा होता है। ये देखिए अब ये मैंने लगा दिया है। ये जो लेफ़्ट साइड पे आप हुक देख रहे हैं, ये लेफ़्ट साइड वाला जो हुक है वो इंडिकेट करता है इसको आउटर में खींचने के लिए, और आपका जो राइट साइड पे भी जो आपका हुक है, ये देखिए यहाँ से आप आराम से इसको निकाल सकते हैं। और ये राइट साइड वाला जो है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक हुक दे रखा है जिसमें आपका ये इंसर्ट हो जाता है आराम से, ताकि आपका फिक्स हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है उससे। चलिए आइए दोस्तों अपना ग्लोब बॉक्स भी सेट कर देते हैं। ये थोड़ा साइड में से निकला हुआ है, पहले इसको ये देखिए यहाँ से इसको प्रॉपरली अटैच करके फिर आपने बस अंदर की तरफ ही इसको पुश करना है। पुश करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली सेट हो जाता है, बट ज़्यादा आपको प्रेशर नहीं लगाना है, ताकि अगर कहीं भी अलाइनमेंट का फ़र्क होता है तो फ़र्क होने के कारण कुछ भी ब्रेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि खैर मारुति की कार है, कभी भी मारुति की कार का कह रखे इसमें क्या है वो तो कोई भी कार में दिक्कत हो सकती है। तो दीदी देखिए अब मैंने इसको लगा दिया है, ये देखिए ये प्रॉपरली प्लेस हो चुका है। ये देखिए, तो बस आपको हमेशा एक ही चीज़ का ध्यान रखना है, कभी भी यूज़ करते टाइम पे आपको ये ध्यान रखना है कि कुछ चीज़ आपसे डैमेज ना हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों हमने इसको प्लेस कर दिया है। आपको video अच्छी लगे तो आप लाइक एंड सब्सक्राइब का बटन दबाना ज़रूर याद रखें, और हम आपसे मिलते हैं कल एक और नई video के साथ में। तो आज के लिए good bye and take care.